के दम पर कहां एक्शन रहेगा, आइए समझ लेते हैं। दीपांशु के पास है पूरी डिटेल्स। दीप, क्या लग रहा है, कहां से खबरें आती दिख रही हैं?
बिल्कुल, तो प्रधानमंत्री मोदी आज सेमिकॉन इंडिया जो सेमीकंडक्टर एक्सपो है ग्रेटर नोएडा में, इसको इनॉग्रेट करेंगे 10:30 बजे। Aarti Drugs का बायबैक आज से खुल रहा है, 18 तारीख तक ये बायबैक खुला रहेगा। 900 रुपये का बायबैक प्राइस है यहाँ पर। Ixigo यहाँ पर जो 90 दिनों का एंकर लॉक इन पीरियड हो रहा है वो आज खत्म हो रहा है 50% का। JG chemicals pre IPO investor lock in आज खत्म हो रहा है। डिविडेंड एडजस्टमेंट होगा GIC general insurance corporation में 10 रुपए प्रति शेयर का, और आंध्रा पेपर यहाँ पर सब डिवीजन ऑफ शेयर्स है, 10 रुपए के फेस वैल्यू के शेयर अब 2 रुपए के आपके हो जाएंगे। रिकॉर्ड डेट इंफीबीम एवेन्यू के डीमर्जर की है जो यहाँ पर हुआ था, और जैसा मैंने कहा ग्लोबल में यूएस में आपके लिए महंगाई के आंकड़े तो आएंगे ही। IPO update, Bajaj finance IPO आज बंद होगा, दूसरे दिन तक करीब 7.5 गुना ये इशू भर चुका है। रिटेल सब्सक्रिप्शन आपका 3.75 गुना पर रह रहा है। टॉलेस टायर्स, इसका भी आईपीओ आज बंद होने वाला है, अब तक 5.25 गुना ये आईपीओ भर चुका है, जिसमें 8.5 गुने का रिटेल सब्सक्रिप्शन रहा है। क्रॉस आईपीओ ये भी आज बंद होगा, अब तक 2.5 गुना ये इशू भर चुका है और रिटेल सब्सक्रिप्शन अगेन करीब 3.75 गुना है। पीएन गाडगिल ज्वेलर्स कल इस आईपीओ का पहला दिन था, 2 गुना ये आईपीओ ऑलरेडी भर चुका है, रिटेल सब्सक्रिप्शन 2.5 गुना इस पर आपको होते हुए दिखा है। खबरों की बात करें तो ऑयल इंडिया और ओएनजीसी फोकस में रहेंगे, क्योंकि ऑयल इंडिया, ओएनजीसी विदेश, काबिल और आईआरएच जो कि यूएई की कंपनी है, इन्होंने एक एमओयू किया है। Global critical mineral projects develop करने के लिए ये एमओयू किया गया है। JubilantPharmova पर रहेगी नजर, क्योंकि इनकी सब्सिडरी है जुबिलेंट होलिस्टियर जो यूएस की फैसिलिटी है, यहाँ पर यूएस एफडीए की तरफ से वीएआई यानी कि वॉलंटरी एक्शन इंडिकेटेड स्टेटस जारी करा है। इनकी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में 28 मई से 6 जून तक यूएस एफडीए का ऑडिट किया गया था। संदूर मैंगनीज यहाँ पर 16 सितंबर को बोर्ड बैठक होने वाली है। फंड्स जुटाने पर कंपनी विचार करेगी, इक्विटी के जरिए फंड्स जुटा सकते हैं जैसे कि क्यूआईपी और अन्य माध्यम। लेमन ट्री एक और अपडेट आया है, 108 रूम के होटल के लिए उन्होंने लाइसेंस करार किया है। मुंबई के मीरा रोड एरिया में ये होटल खोलने का करार किया गया है। इसके साथ ही रिलायंस इंडस्ट्रीज पर फोकस रहेगा, क्योंकि रिलायंस रिटेल और इसराइल की डेल्टा गलील के बीच एक करार किया गया है। जेवी के जरिए भारत में अपनी प्रेजेंस बढ़ाएंगे। भारतीय बाजार पर अपैरल इनोवेशन प्लेटफॉर्म भी तैयार किया जाएगा। 50-50 का ये जेवी है। इन्फोसिस यहां पर रखिएगा नजर, प्रमोटर और फॉर्मर सीईओ एस शिबुलाल साहब ने करीब 14 लाख शेयर्स बेचे हैं। 0.03% की हिस्सेदारी है, उनकी कुल हिस्सेदारी अब 0.51% से घटकर 0.48% पर हो गई है। 9 सितंबर को ये सौदे किए गए थे 1900 प्रति शेयर के भाव पर। ये हैं आज के कुछ important stocks.
Alright, thank you Deep, वो पूरी डिटेल दर्शकों के सामने रखने के लिए। आइए अब।